इस तरह से तो आपने कोशिश पिछली बार भी की थी आप BSP के साथ रहे पर तब तो उतना कुछ हुआ नहीं आप जो चाहते थे इस बार कैसे आपको उम्मीद है क्योंकि जब बसपा के साथ समाज़ादी पाड़ी का एलाइंस हुआ तो BJP इस बात को कहने में काम्याब हो ग रहे हैं तो उनको साथ लाय जाए और एगर हमें छोटे दल भी मिले जिनका बहुत बार संगठन नहीं है लेक्ट वो जन्ता के उनका एक हिस्से में बोटे तो उन सब को साथ ला करके कोशिश की कि हर समाज की लीडर्शिप समाज़दी पार्टी में दिखाई दे। आपको क्या लगता है कि राज़वर जी जो साथ जुड़े हैं उसका असर दिखाई देखा इस पार? नहीं क्योंकि ओंपकार राज़वर जी के आने के बाद, राम अचल राज़वर जी के आने के बाद, मैं कह सकता हूँ कि उत्तर पदेश में राज़वर जो लीडर्शिप थी, वो पूरी समाज़दी पार्टी के साथ जुड़ गई और उसका परणाम आप देखेंगे कि सातमे चरण में यही राज़वर समाज के लोग, यही चौण समाज के लोग, यही निसास समाज के लोग भादिजनता पार्टी को साथ समंदर भार फेक देंगे साथ समंदर बहुत दूर फेक रहे हैं जो भारत छोड़ो आंदोलन में नहीं थे भारत छोड़ो करके तमाम पैसा बैंकों को ले गए वो साथ समंदर भारी तो हैं इस बार फेक वीडियो बहुत चले एक वीडियो चल गया है पुरण और अगर कोई शेक वीडियो चलाता है तो सी पिक प्कड़ा जाता है और काउंटर भी किये गए जी काउंटर भी किये गए आईए चलते हम लोग इस तरफ आईए देखे ये गोमती रिवर फ्रंट है यही आपने बनवाए था अगर आपको याद हो और सिर्फ में देख रहा हूं कि थोड़ी यहां गंदगी है लोग पान खाके थूकते हैं तो जब कभी बाहर जाता था और बाहर जाकर कि मैं उन नदियों को देखता था तो मुझे लगता था कि हम क्यों नहीं अपनी नदी भी साफ कर सकते हैं इसलिए यहां पर आखिटेक्ट और जो जानकार थे उनको मैंने साथ लिया और यह रिवर फ्रंट क्रियेट किया मैं समस् यह काम अगर पूरा हो जाता इसके अगर नाले रुख जाते एक नाला जो दिखाई देरा सामने यह एक यह और 900 मीटर केवल यह सरकार काम कर दे थी तो शायद देश की यह पहली नदी होती जो शेर के अंदर साब बहरी होती लेकिन इनको किसी भी अच्छे काम से कोई लग बैठ सकते थे एक जगह ऐसी बनती जहां शेर में कोई आकर के बैठना चाहे तो शायद बैठ सकता था और यही हमारा गंगा एक्शन प्लान वन था अगर आप मांगंगा को साफ करना चाहते हो तो बिना गुमती के साफ की हो कैसे मांगंगा साफ हो जाएगी क्यों अंतों क बॉसिप छपती है दिली में उसमें ये भी छपा कि कई अधिकारी अब प्लान बना रहें कि अगले पांच साल तक सरकार आएगी तो नए काम क्या करने वाली है समाजवादी पार्टी क्या ये सब अफवाएं हैं या ये एक सत्ता का क्योंकि अधिकारी समझ जाते हैं कि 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 सरकार बनने वाली है ये अधिकारियों का यही एक उनका कह सकते हैं कमाल है कि वो सरकार के पढ़ाम आने से पहले जाते हैं कि कि सरकार आने वाली है तो सवाविक है अधिकारियों को काम करना है तो सरकार में कैसे और खास बन जाएं उस दिशा में हर कोशिश करते हैं अध झाल झाल